नमस्कार, आप देख रहे हैं S P N nine news और मैं हूं आपके साथ मनीष कुमार सैनी। loksabhachunav के चलते भारतीय जनता पार्टी के तमाम बड़े-बड़े नेता और मंत्री देश भर में एन डी ए और BJP प्रत्याशियों के पक्ष में लोगों से जनसभा और रैलियों के माध्यम से वोटिंग की अपील कर रहे हैं। ऐसे में madhubani में जनसभा को संबोधित करने पहुंचे गृह मंत्री amit shah ने कहा कि मैं मिथिला की धरती को प्रणाम करता हूं। सत्रह मई को जानकी नवमी है। मैं आज मिथिला में आया हूं। सबसे पहले माता जानकी को प्रणाम करता हूं। बाबा कपिलेश्वर धाम, उच्चैठ मंदिर, बाबा उगना महादेव, काली मंदिर को मैं प्रणाम करता हूं। गृह मंत्री ने कहा कि मोदी जी ने अभी-अभी कर्पूरी ठाकुर जी को भारत रत्न का सम्मान दिया। उन्होंने देश भर के दलित, पिछड़ा, आदिवासी माता बहनों का आवाज बुलंद करने का काम किया। लालू जी से मैं ये सवाल पूछना चाहता हूं कि आप केंद्र में दस साल और bihar में पंद्रह साल रहे, लेकिन आपने कर्पूरी जी को भारत रत्न क्यों नहीं दिया? गृह मंत्री amit shah ने पूछा कि आप बताओ, ये लालू, तेजस्वी या राहुल गांधी देश का विकास कर सकते हैं क्या? यह लोग तो छुट्टियां मनाने बैंकॉक और थाईलैंड चले जाते हैं। हमारे पीएम मोदी तेईस साल से दीपावली सैनिकों के साथ मना रहे हैं। गृह मंत्री भाजपा के पूर्व सांसद हुकुमदेव नारायण यादव की खूब तारीफ की। उन्होंने एन डी ए प्रत्याशी अशोक यादव के पक्ष में लोगों से वोटिंग की अपील की। इसके बाद जय सियाराम और वंदे भारत के जयकारों के साथ अपना संबोधन खत्म किया। कांग्रेस और इंडी गठबंधन वालों ने बारह लाख करोड़ का घोटाला किया। हमारे हुकुमदेव नारायण जी को अब तक अच्छा घर नहीं है। लालू जी का पूरा परिवार बड़े-बड़े बंगले में रह रहा है, महंगी महंगी गाड़ियों से घूम रहा है। यह सब कहां से आया? कांग्रेस के एक सांसद के घर से झारखंड में साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए मिले। तृणमूल के मंत्री के घर से पचास करोड़ रुपए मिले। यह सब रुपए कहां से आए? आप बताओ। आप लोगों ने एक साथ पचास करोड़ देखा है क्या? लालू जी ई डी ई डी कर रहे हैं। लालू जी आपको जो करना है कर लो, भ्रष्टाचार वालों को मोदी सरकार सलाखों के पीछे भेज कर रहेगी। देश और दुनिया की तमाम बड़ी अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए S P N nine news.